Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। आज सेशन में हम लोग, ये छोटा सा सेशन होगा लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण सेशन है। यहाँ पर आपका कुल जितना भी, ये देखिए भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अकॉर्डिंग झारखंड से जुड़ी हुई जितने तथ्य हैं उनको हम लोग देखेंगे। कौन सा सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल के बड़ा है, सबसे छोटा है, किसमें सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है वन। तो ये फॉरेस्ट रिपोर्ट से आपका एक प्रश्न तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, या इससे ज़्यादा भी पूछ लिया जा सकता है। तो ये जो सेशन रहेगा आपका, एक छोटा सा सेशन रहेगा, वो भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2019 झारखंड में वन की स्थिति इस पे है। तो आइए इसमें देख लेते हैं। देखिए मैं पहले से हाईलाइट कर दिया हूँ। तो देखिए इसमें जो ये आप चाहे तो पॉज करके ये पूरा देख सकते हैं आपके ज़िले में कितना है, बट जो इम्पोर्टेंट है जहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा है मैं उनको हाईलाइट कर दिया हूँ। तो आइए देखिए एक एक करके देख लेते हैं। तो देखिए जो वन वृद्धि है वो सबसे ज़्यादा किस ज़िले में हुई है, तो ध्यान रखिएगा वो चतरा में हुई है। और जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज अगर पूछ लिया जाए कि वन कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा वो आपका ये आपका लातेहार में है, 56.08% परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा वन कहाँ, तो लातेहार में। अगर एरिया वाइज अगर पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा एरिया वाइज आपका सबसे ज़्यादा वन आपका यहाँ पूर्वी सिंहभूम में है। और जामताड़ा सबसे कम है एरिया वाइज भी और सबसे कम है परसेंटेज वाइज भी, तो ध्यान रखिएगा। और एक यहाँ पे ये रामगढ़ इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसको भी ध्यान रखिए। अगर घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे कि रामगढ़ में कितना परसेंट चेंज हुआ है, तो रामगढ़ एकमात्र ऐसा जिला है जिसमें वन ना तो घटा है और ना तो बढ़ा है प्रीवियस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। तो ये जो तीन चार जिला आपको ध्यान में रखना है। एक बार मैं फिर से रिवाइज करवा देता हूँ, ध्यान रखिए। सबसे कम अगर परसेंटेज वाइज पूछे और एरिया वाइज पूछे तो दोनों में आपका जामताड़ा हो जाएगा। और अगर सबसे ज़्यादा पूछे वन वृद्धि कहाँ हुई है तो वो चतरा हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाइज वन कहाँ है तो वो लातेहार हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा एरिया वाइज वन कहाँ है तो वो ध्यान रखिएगा पश्चिमी सिंहभूम हो जाएगा। तो ये तीन चार डेटा आप अच्छे से याद कर लीजिए, कोशिश कीजिए जो यहाँ फिगर दिया हुआ है, जो भी डेटा है परसेंट में जो भी डेटा है, ये सब आप एक बार लिख के याद कर लीजिए। अब देखिए आइए जिसमें और जो महत्वपूर्ण है वो आइए एक करके देख लेते हैं। तो देखिए इसमें और महत्वपूर्ण क्या है, महत्वपूर्ण बातें जो दी गई है, तो यहाँ पे देखिए झारखंड में कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल आपका इतना है seventy nine thousand seven hundred sixteen वर्ग किलोमीटर। तो उसमें से आपका देखिए तेईस हज़ार छः सौ ग्यारह दशमलव चार एक परसेंट किलो वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल वन का विस्तार है। कुल एरिया जो है आपका इतना है और उसमें वनों का विस्तार जो है आपका इतना है, ठीक। अब उसमें देखिए इसमें कैटेगरी वाइज बांटा गया है। घना जंगल क्षेत्र यानी डेंस फॉरेस्ट एरिया, तो डेंस फॉरेस्ट एरिया जो है आपका उसका कितना किलोमीटर में विस्तार है, तो ध्यान रखिएगा छब्बीस सौ तीन, ध्यान से ये डेटा याद कीजिए, छब्बीस सौ तीन दशमलव दो जीरो वर्ग किलोमीटर पर फैला है। कौन सा, तो डेंस फॉरेस्ट एरिया यानी कि घना जंगल क्षेत्र। और उसके बाद जो है आपका मध्यम जंगल क्षेत्र यानी कि मीडियम फॉरेस्ट, वो कितने पे है, तो ध्यान रखिएगा वो छियानवे सौ सतासी दशमलव छत्तीस वर्ग किलोमीटर पे है। और जो ओपन फॉरेस्ट जो बोलते हैं हम लोग यानी कि खुला जंगल क्षेत्र, वो है आपका ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस दशमलव आठ पाँच वर्ग किलोमीटर पे। ये तीनों डेटा एक बार आप इसको भी ध्यान में रख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट जो है वर्ष क्या बोल रहा है, वर्ष 2017 से 19 में झारखंड में कुल क्षेत्रफल में वन क्षेत्रफल का प्रतिशत, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपका कुल प्रतिशत जो वन है वो आपका कितना है, तो उनतीस दशमलव छः दो प्रतिशत है। नेक्स्ट है आपका इसमें विगत दो वर्षों में सर्वाधिक वन क्षेत्र, देखिए सबसे ज़्यादा कहाँ बढ़ा, तो चतरा जिले में कितना बढ़ा, तो ग्यारह दशमलव तीन पाँच वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र बढ़ा। ध्यान रखिएगा सर्वाधिक क्षेत्रफल बढ़ बढ़ने वाला वन क्षेत्र का जिला कौन सा है, तो चतरा है। एकदम ध्यान से इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट है, जबकि संपूर्ण झारखंड में विगत दो वर्षों में कुल वनों की वृद्धि कितनी हुई, तो ध्यान रखिएगा 58.41 किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। कुल जो वृद्धि हुई वो आपका अंठावन दशमलव चार एक वर्ग किलोमीटर हुआ। नेक्स्ट है आपका जो अभी आपका ऊपर मैंने पहले ही बता चुका हूँ, वो सब यहाँ लैंग्वेज में दिया गया है। तो देखिए विगत दो वर्षों में रामगढ़ जिले में वन दर शून्य रहा, वन वृद्धि दर यानी कि ना कुछ एक भी परसेंट या कुछ भी नहीं बढ़ा वहाँ। जबकि इसी दौरान कोडरमा, साहेबगंज, सिमडेगा जिले में वन क्षेत्र घटा। अब देखिए आपको पूछ लिया जाए चार ऑप्शन देकर कि इनमें से किसमें वन क्षेत्र घटा है, तो ध्यान रखिएगा कोडरमा, साहेबगंज, सिमडेगा, ये जो तीन डिस्ट्रिक्ट आपका दिख रहा है यहाँ, वहाँ वन क्षेत्र घटा है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, ध्यान रखिए इसको, कोडरमा, साहेबगंज और सिमडेगा, यहाँ वन क्षेत्र आपका घटा है। नेक्स्ट है आपका इसमें, इस रिपोर्ट के अनुसार विगत दो वर्षों में राज्य में बांस और बखार पौधे का जंगल बढ़ा है, जिससे जंगलों की कार्बन सोखने की क्षमता तथा पानी संरक्षण में वृद्धि हुई है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब देखिए यहाँ पे आपका जो था हो गया। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे अब आपका जो मोस्ट जो जिला है, अगर सीक्वेंस में पूछ लिया कि सबसे ज़्यादा कहाँ है, चार प्रमुख जिले आपका दिया गया है, चार चार का करके दिया गया, तो आइए का करके देख लेते हैं क्या है। तो देखिए सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला झारखंड के चार जिले कौन सा है। तो हो सकता है आप पहला याद करके जाएं और आपसे पहला पूछे ही ना, दूसरे नंबर का पूछ दे, ऐसा भी हो सकता है। तो देखिए सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला एरिया वाइज आपको बताना है कि सर्वाधिक क्षेत्र कौन से जिले में है। तो पहले नंबर पे आपका पश्चिमी सिंहभूम, कुल एरिया यहाँ है। आप ये डेटा याद नहीं भी कीजिएगा तो चलेगा, बट सीक्वेंस याद रहना जरूरी है। दूसरे नंबर पे है आपका लातेहार। देखिए हाईएस्ट फॉरेस्ट एरिया यानी कि सर्वाधिक वन क्षेत्रफल, एरिया वाइज ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। तीसरे नंबर पे है चतरा और चौथे नंबर पे है गुमला। अब जो नेक्स्ट है आपका, तो यहाँ पे आप कम से कम तीन याद कर लीजिए। सर्वाधिक वन क्षेत्र ये तो आपको याद ही है, पश्चिमी सिंहभूम, दूसरे पे लातेहार और तीसरे पे चतरा। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिए क्या, न्यूनतम वन क्षेत्र वाले झारखंड के। अब हाईएस्ट वन क्षेत्र हो गया, अब लोएस्ट फॉरेस्ट एरिया। तो लोएस्ट फॉरेस्ट एरिया में कौन कौन सा है आइए देख लेते हैं, और जूम कर देता हूँ इसको। देखिए तो इसमें पहले नंबर पे है यानी कि कम, सबसे कम में तो जामताड़ा, सबसे कम वन क्षेत्र किसमें है तो जामताड़ा में है। और दूसरे नंबर पे है उसमें देवघर, और फिर है धनबाद, और नेक्स्ट है पाकुड़। तो आप तीन याद कर लीजिए, सबसे कम किसमें है जामताड़ा में, उसके बाद सबसे कम किसमें है तो देवघर में, उसके बाद सबसे कम किसमें है तो धनबाद में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले। अब आपको परसेंटेज वाइज देखना है, किसी तरह से ये पूछ लिया जा सकता है, आपको एरिया वाइज भी पूछ सकते हैं और वो परसेंट वाइज भी पूछ सकते हैं। तो हम लोग एरिया वाइज जो हाईएस्ट था वो देख लिया, लोएस्ट था वो भी देख लिया। तो अब आइए देखते हैं परसेंटेज वाइज। तो परसेंटेज वाइज हाईएस्ट में देख लेते हैं। हाईएस्ट तो हाईएस्ट में हो जाएगा आपका पहले नंबर पे देखिए लातेहार है, ये आपको तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, याद भी हो गया होगा आपका। तो कितना है तो देखिए छप्पन दशमलव परसेंटेज सिर्फ जो टॉप पे है उसी का याद रखिए, बाकी डेटा याद करने की उतनी आवश्यकता नहीं, खाली आपको इस तरह से पूछ लिया जाएगा। तो पहला ना पूछ के दूसरा तीसरा पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए दूसरे नंबर पे आपको परसेंटेज वाइज में चतरा, तो इसका एरिया देख ही लीजिए एक बार, सैंतालीस दशमलव आठ जीरो है। और तीसरे पे है आपका पश्चिमी सिंहभूम, चौथे पे है कोडरमा। तो तीन याद कर लीजिए, परसेंटेज वाइज में हाईएस्ट है आपका लातेहार, चतरा और पश्चिमी सिंहभूम, ध्यान रखिएगा। अब परसेंटेज वाइज हाईएस्ट हम लोग देख लिए, अब हम लोग लोएस्ट देखते हैं। तो लोएस्ट पे देखिए सबसे कम किसमें है परसेंटेज वाइज, तो जामताड़ा हो जाएगा। एरिया वाइज भी जामताड़ा सबसे कम है और लोएस्ट वाइज यहाँ देखिए आपको इजी हो गया, एक ही डेटा याद रखने से दो क्वेश्चन बन रहा है। परसेंटेज वाइज भी सबसे कम आपका जामताड़ा है और एरिया वाइज भी सबसे कम आपका जामताड़ा है। दूसरे नंबर पे परसेंटेज वाइज सबसे कम जो है आपका देवघर में है, आठ दशमलव दो दो प्रतिशत। तीसरे पे है धनबाद और चौथे पे है आपका दुमका। तो याद कर लीजिए, देखिए जामताड़ा, देवघर और धनबाद, ये तीन याद कर लीजिए। अब जो देखिए नेक्स्ट जो है आपका सर्वाधिक अति सघन वन क्षेत्र यानी हाईएस्ट डेंस फॉरेस्ट एरिया।
कौन से ज़िले में है? तो देखिए इसका सही जवाब है आपका, सही जवाब नहीं बल्कि मतलब टॉप जो है आपका, पहले पे है वो आपका लातेहार, दूसरे पे है पश्चिमी सिंहभूम और तीसरे पे है गुमला। किस में है ये? तो देखिए अति सघन क्षेत्रफल, यहाँ अति सघन वन क्षेत्रफल है। अब जो देखिए नेक्स्ट है आपका देखना, वो है लोएस्ट लो डेंस फॉरेस्ट, न्यूनतम अति सघन। तो इसका सही, इसका देखिए पहले पे है आपका पाकुड़, दूसरे पे है गोड्डा, तीसरे पे है साहिबगंज और चौथे पे है सिमडेगा। अब देखिए यहाँ पे फिर से जो मैं पहले बता चुका हूँ, झारखंड राज्य के चार ऐसे जिले हैं जहाँ कोई अति सघन वन नहीं पाए जाते हैं, तो वो है आपका धनबाद, जामताड़ा, दुमका और देवघर, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, अब देखिए ओपन फॉरेस्ट, सर्वाधिक खुले वन क्षेत्रफल वाले झारखंड के चार जिले। तो सर्वाधिक ओपन फॉरेस्ट कहाँ है? तो पहले पे है आपका पश्चिमी सिंहभूम, दूसरे पे है सिमडेगा, तीसरे पे है गढ़वा और चौथे पे है हजारीबाग, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, अब है न्यूनतम खुले वन क्षेत्र, न्यूनतम जो ओपन फॉरेस्ट है आपका तो किस जिले में? जामताड़ा में सबसे कम है, फिर उसके बाद सबसे कम पाकुड़ में है, फिर उसके बाद लोहरदगा में है, फिर गोड्डा में है। आप एक बार पॉज करके भी इसको अच्छे से देख सकते हैं, वीडियो को पॉज कर लीजिए और एक एक करके याद कर लीजिए। नेक्स्ट जो है आपका वन क्षेत्रफल में सर्वाधिक वृद्धि वाले झारखंड के चार जिले, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान से देखिए। तो सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्र बढ़ा उसमें सर्वाधिक चार जिले जो हैं उसमें पहला जो है आपका चतरा है, तो कितना बढ़ा देखिए ग्यारह दशमलव तीन पाँच किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। और दूसरा जो बढ़ा सबसे ज़्यादा कहाँ कौन से ज़िले में बढ़ा, तो वो है आपका गिरिडीह, तीसरा धनबाद और चौथा जामताड़ा। ध्यान रखिएगा highest growth on forest area, तो पहले पे चतरा, दूसरे पे गिरिडीह, तीसरे पे धनबाद, चौथे पे जामताड़ा। तो ये देखिए यहाँ से आपका जितना भी था आपका फॉरेस्ट रिपोर्ट से क्वेश्चन बनने की संभावना, मैं उसको सारा कवर कर दिया हूँ। आप एक एक करके देख लीजिए, डेटा को याद कर लीजिए और इसको लिख के रख लीजिए। आपका एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट श्योर है, पेपर वन, JPSC पेपर वन या पेपर टू या फिर अन्य जो एग्जाम होने वाले हैं आपका झारखंड का, उसमें उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। तो इसको गलती से भी छोड़ के मत जाइए, इसको अच्छे से कवर करके याद करके एक कॉपी पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर ज़्यादा सारा याद नहीं करना है तो आप जो भी टॉप में है वो याद कर लीजिए या उसको लिख लीजिए और उसको बार बार रिवीजन करते रहिए। ध्यान रखिएगा यहाँ से एक से दो प्रश्न हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो चलिए, ये छोटा सा सेशन था जो लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इसको यहीं पे एंड करते हैं।